नमस्कार किसान भाइयों, अलवर मंडी भाव चैनल पर मैं हेमंत यादव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सरसों में तेज़ी आएगी या नहीं आएगी और कब तक आएगी, पूरी रिपोर्ट बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर आपके पास सरसों है, सरसों रोके हुए हैं तो क्या तेज़ी मंदी का माहौल देखने को मिलेगा, सभी जानकारी होने वाली है। तो बात करें सोयाबीन की, जो कीमतों में गिरावट के दबाव से सरसों और सरसों के तेल के दाम है वो टूट चुके हैं। बीते सप्ताह स्टॉकिस्ट और मिलों की मांग कमज़ोर रही है, इसी वजह से अब बिकवाली भी बढ़ने लगी है, जिसके प्रमुख मंडियों में आवक है वो बढ़ चुकी है। किसानों को पैसों की ज़रूरत के चलते सरसों की बिकवाली बढ़ चुकी है। जयपुर मंडी की बात करें तो 42% कंडीशन जो सरसों है बीते सप्ताह 150 से 200 रुपये के आसपास टूटे हैं। वहीं भरतपुर मंडी में भी 150 रुपये की गिरावट है वो दर्ज की गई है। सोयाबीन की तुलना में सरसों में अधिक गिरावट नहीं आई है, लेकिन आयातित तेल की कमजोरी और सोयाबीन की नई फसल की कटाई का समय करीब आने से सरसों पर दबाव पड़ेगा और सोया पाम के साथ अंतर बढ़ने की वजह से सरसों तेल की डिमांड है वो कमज़ोर हो चुकी है। कमज़ोर डिमांड और क्रश मार्जिन घटने से अधिकतर मिलें बंद चल रही हैं। ट्रेड जगत की माने तो जो सीजन के शुरुआत में सरसों 8000 से 8500 की उम्मीद जता रहा था, अब तेज़ी के मूड में बिल्कुल नहीं है। हालांकि कुछ एक्सपर्ट का मानना है कि सरसों की जो नई फसल की बुआई से पहले सरसों की स्टॉक शॉर्ट होने की खबर फैलाकर सरसों के भाव ज़रूर बढ़ाएंगे। छोटे किसानों के हाथों से सरसों निकलने से अभी सरसों के भाव गिराएंगे और जब बड़े हाथों में सरसों आ जाएगी तब साल के आखिर में भाव बढ़ सकते हैं। ठंडी के मौसम में सरसों की मांग अधिक रहती है और तेल की मांग अधिक रहेगी, जिससे उम्मीद है कि आगे चल के सरसों की तेल और सरसों में थोड़ी सी इजाफा देखने को मिल सकता है। जयपुर सरसों में 6775 का सपोर्ट है, जिसके नीचे फिसलने पर गिरावट बढ़ने की पूरी उम्मीद है। तो कहने का मतलब ये है कि अभी फ़िलहाल सरसों में कोई तेज़ी का माहौल बिल्कुल नहीं बन रहा है। जो साल के अंत तक ये उम्मीद जताई जा रही है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।